Now the important question is what is alternating disease. जैसा कि नेम सजेस्ट कर रहा है, alternating का मतलब होता है एक के बाद दूसरे सिम्टम्स आना। पहले सिम्टम्स जो थे वो रुक जाएंगे, दूसरे नए सिम्टम्स आ जाएंगे। फिर जब दूसरे सिम्टम्स चले गए तो पहले जो सिम्टम्स थे वो वापस आ जाएंगे। फिर जब पहले वाले सिम्टम्स रुक जाएंगे तो दूसरे वाले सिम्टम्स वापस आ जाएंगे। ये बहुत क्लियर एक्सप्लेनेशन है। ऐसी diseases जिसमें कुछ मॉर्बिड स्टेज जो हैं वो अल्टरनेट करती हैं, जिनका इंटरवल फिक्स नहीं होता, मतलब एक स्टेट डिजीज स्टेट, ठीक है, दूसरी डिजीज़ स्टेट से अल्टरनेट कर रही है, ठीक है, और इनका जो बीच का इंटरवल है, है ना, वो फिक्स नहीं है। So when the one morbid state alternates with another morbid state but the interval is not fixed, it's uncertain, that is the alternating diseases. Okay, तो अगर एग्जाम्पल की बात करूँ कि कैसे एग्जाम्पल हैं, तो आप देख सकते हो कि कई लोग होते हैं जिनके सपोज चेस्ट के सिम्टम्स आ रहे हैं, ठीक है, चेस्ट के सिम्टम्स आ रहे थे, फिर जब चेस्ट के सिम्टम्स रुक गए तो दूसरे set of symptoms, suppose heart symptoms arise हो गए, ठीक है। फिर क्या हुआ कि जब हार्ट के सिम्टम्स रुक गए तो वापस से चेस्ट के सिम्टम्स उसमें अपीयर हो गए, बट इन दोनों के बीच का जो इंटरवल था वो फिक्स नहीं है कि एक महीने बाद ये ऐसा होगा या पंद्रह दिन बाद ये ऐसा होगा या दस दिन बाद ये ऐसा होगा, ऐसा फिक्स नहीं है, ठीक है। ये है कि कभी भी हो सकता है, बट चेस्ट के सिम्टम्स आए, फिर वो पूरे तरीके से दब गए पेशेंट के अंदर, हार्ट के सिम्टम्स अपीयर हो गए। फिर जब हार्ट के सिम्टम्स जो थे वो रुक गए, दब गए, फिर वापस चेस्ट के सिम्टम्स अपीयर हो गए। इसमें इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखने की है कोई नए सिम्टम्स नहीं आ रहे हैं मरीज़ के अंदर, ठीक है। जो दो जो दो स्टेट हैं वो ही लगातार चले जा रही हैं। ये स्टेट चल रही है, जब ये रुक गई तो ये स्टेट अपीयर हो गई, फिर जब ये स्टेट जो है वो रुक गई तो वापस से ये स्टेट अपीयर हो गई। तो इस तरीके की होती है alternating disease. ओके।